मैं फिर से एक बार आप लोग को स्वागत करता हो मेरे यूट्यूब चैनल इजी नीट पे आज का टॉपिक है टॉपर्स टाइम टेबल टू क्रैप नीट 2023 देखिए बच्चों बीना मेहनत के कुछ नहीं हो सकता मेहनत तब को करनी ही पड़ेगी मैं सिर्फ आपको रास्ता दिखा सकता हूँ चलना तो आपको ही पड़ेगा और इस रास्ते पे अगर आपको कोई भी तकलीब हो रही है कोई भी मुस्कील आ रही है तो मुझे कॉमेंट करके बताना मैं कोशिस करूँगा उसको सलूशन आपको देने की देखिये ऐसा कोई टाइम टेविल नहीं होता है हर इंसन का अपना एक बायोजिकल साइकल होता है अगर कोई कुछ टाइम टेविल फॉलो कर रहा है और आपके लिए भी अप्लिकेबल होगा ऐसा कोई बात नहीं कोई शुबा पांच बज़े उठके पड़ रहा है कोई उठेगा तो उसका पड़ाई नहीं होगी तो आप अपने हिसा अपसे आपना टाइम टेविल खुद बनाना कि लेकिन फेर भी कुछ बच्चों को यह तकलिफ होती है आपना टाइम टेविल बनाना तो मैं उनकी थोड़ा हेल्प करूंगा देखिए आप अपने जो भी टाइम टेविल बनाईगा दो घंटे अंतर अंतर दस मिनीट यप 15 मिनीट कर ब्रेक लीजिए गा और रात को बारा बज़े में सो जाएगा सुबद छे बज़े के उठने की कोशिस किजिएगा रात को जाता देर मज जगिएगा नहीं तो उसका इंपेक्ट आपके हेल्थ और आपके स्टाड़ी दोनों में ही पड़ेगा सबसे अच्छा है अगर आप सुबह उठ सकते हैं सुबह सुबह उठिए और रात को जल्दी सोने जाएगा इससे आपका हेल्थ भी अच्छा रहेगा और आपने सरीर को हमेंसा हाइड्रेटर रखिए यानि कि थोड़ी समय अंतर अंतर पानी पीते रही तकि आपका हेल्थ अच्छा रहे और आप एनर्जिटिक रहे हैं और जैसा कि मैंने पहले भी बोला हर इंसन का अलग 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 बाइलिजिकल साइकल होता है आप अपते ही सबसे खुझ से टाइम टेविल बनाएगा और आगा पार यह सोचते कि टाइम टेविल को हम अच्छे से फॉलो करें तो यह नहीं हो सकता थोड़ा इधर उदर हो सकता है तो मैं यहीं बोलता हो कि आगा यह सबसे अच्छा है कि अगर आप टाइम टेविल से नहीं बना कर अगर आप आपने डेली टास्क बना ले तो यह आपके लिए ज्याज़ा बेनिफिट रहेगा शुबह उटके उस दिन के टास्क लीक लीजिए और जबता को पूरा रहो सुने मत जाएगे इससे आपका स्टाडी और बहतर होगा और आखेर में आज के जो एनॉंस्मेंट है सतास तरिक से मेरा बाइलुजी के डिटल लेक्चर साना स्टार्ट हो जाएगा इसके लिए आप लोग तैयर रहें नुट 2023 के लिए मैं ही आपको बाइलुजी पुड़ाओंगा कोईसिंस भी मैं ही प्रक्टिस करूंगा और प्युवाइक्यूस भी मैं ही आपसे लगाओंगा कोई टेंसिंस करने की बात नहीं है हपते में एक वर रिवजिन की क्लास भी होगी मौक्टेज भी मैं ही करूंगा आप सिर्फ मेरे साथ पूरे सल्वर बने रहें न और नीट में बाइलुजी में 340 प्लास ले आने की गैरंटी मैं लेता हूँ आगल साल भर आपने मेरे सब अच्छे से पढ़ाई की तो आपका 340 प्लास माक्स नीट में आ जाए हूँ इसका गैरंटी मैं लेता हूँ तो चलिए दोस्तों आज के लिए तक से इतना ही आप लोगों से फेर मिनते हैं मेग अगली वीडियो में तब तक के लिए अलवीदा दोस्तों